बुंदेलखंड का महोबा जनपद दो विधानसभा को मिलाकर बना है। चरखारी और सदर महोबा विधानसभा इस जनपद में शामिल है। फिलहाल दोनों ही में बीजेपी का कब्जा है। यहाँ पलायन, बेरोजगारी, शिक्षा, स्वास्थ्य, पेयजल और बर्बाद हो रहे क्रशर के उद्योग ये अहम मुद्दा है। बीजेपी ने यहाँ से अपने वर्तमान विधायक राकेश गोस्वामी को मैदान में उतारा है, जबकि समाजवादी पार्टी से मनोज तिवारी, कांग्रेस से सागर सिंह और बहुजन समाज पार्टी से संजय साहू चुनावी मैदान में है। महोबा सदर सीट बीजेपी, समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी के बीच त्रिकोणीय मुकाबला यहाँ नजर आ रहा है। बीजेपी सरकार में महोबा सदर विधानसभा से राकेश गोस्वामी विधायक है। महोबा विधानसभा सीट से 2017 के चुनाव में बीजेपी के राकेश गोस्वामी ने समाजवादी पार्टी के सिद्ध गोपाल साहू को पराजित कर जीत हासिल की थी, जबकि BSP के अरिमर्दन सिंह तीसरे स्थान पर रहे थे। इसके पहले के तीन चुनाव में से दो चुनाव में BSP व एक बार समाजवादी पार्टी को यहां जीत हासिल हुई थी। वर्तमान बीजेपी विधायक राकेश गोस्वामी इसके पूर्व भी 2007 में BSP की टिकट से जीत हासिल कर चुके हैं। वैसे तो राकेश गोस्वामी इस शहर के विकास के लिए अपने कई काम गिनाते हैं, लेकिन महोबा की जनता इसे नाकाफी मानती है। लोगों का कहना है कि यहाँ का सबसे बड़ा व्यवसाय क्रशर उद्योग धीरे-धीरे बर्बाद हो रहा है। कर्ज से व्यापारी परेशान है। वो इसके लिए सरकार की गलत खनन नीतियों को जिम्मेदार मानते हैं। इसके अलावा यहाँ पर स्वास्थ्य भी एक बड़ा मुद्दा है। यहाँ काफी समय से 200 बेड के ट्रामा सेंटर की मांग हो रही है। लोगों का कहना है कि यहाँ मरीजों को सही इलाज नहीं मिल पा रहा। इसके अलावा पानी, बेरोजगारी, शिक्षा और स्वास्थ्य के मुद्दे भी है। हालात ये हैं कि सरकारी अस्पताल में डॉक्टरों की कमी है, तो वहीं पीने के पानी के लिए आज भी लोग परेशान हैं। सूखा और आपदाओं की वजह से यहाँ पलायन भी बड़ा मुद्दा है। विधानसभा चुनाव की बात करें तो इस बार बीजेपी प्रत्याशी की जीत की डगर आसान नहीं है। बीजेपी प्रत्याशी राकेश गोस्वामी ब्राह्मण जाति से आते हैं, तो वहीं समाजवादी पार्टी ने इनके मुकाबले में कांग्रेस छोड़कर आए मनोज तिवारी को मैदान में उतारा है। बहुजन समाज पार्टी ने समाजवादी सरकार में मंत्री सिद्ध गोपाल साहू के भाई संजय साहू को टिकट दिया है, जिससे ये सीट अब त्रिकोणीय मुकाबले में शामिल हो गई है। वहीं कांग्रेस ने ठाकुर जाति से पूर्व एमएलसी जयवंत सिंह के पुत्र सागर सिंह को अपना उम्मीदवार बनाया है। यहाँ भारतीय जनता पार्टी की हालत खराब है, वहीं समाजवादी पार्टी में अंतर्विरोध है, लेकिन बहुजन समाज पार्टी का वोट बैंक स्ट्रांग है। यहाँ साठ हजार वोटर्स दलित समुदाय से आते हैं। वहीं बहुजन समाज के अन्य समूह भी बहुजन समाज पार्टी के समर्थन में है। ऐसे में बहुजन समाज पार्टी की राह आसान नजर आ रही है।